Hello to all my knitting viewers, स्वागत है आपका मेरे knitting चैनल में। आज मैं आपके लिए एक और pattern लेकर के आई हूँ। ये आप देख सकते हैं इस तरह से Christmas tree का ये pattern है, या आप इसको Christmas ऑर्नामेंट्स भी आप इसको कह सकते हैं। तो किस तरह से ये बनता है मैं आपको बिल्कुल इसको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में इसको बनाना बताऊंगी। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम 21 फंदे ले लेंगे। 21 फंदे हम सिलाइयों में ले लेंगे। तो किस तरह से हम इसको बनाएंगे, सबसे पहले हम सभी फंदों को सीधा सीधा निट करेंगे। 21 फंदों को सीधा सीधा हम निट करेंगे। ये इसकी फर्स्ट रो इस तरह से बनेगी। इस तरह से हम इसकी फर्स्ट रो को बनाएंगे। फर्स्ट रो बनाने के बाद अब हम इसकी सेकेंड रो में आ जाएंगे। सेकेंड रो में भी हम सभी फंदों को सीधा सीधा ही निट करेंगे। इस तरह से आप देखेंगे सभी फंदों को हमने सीधा सीधा निट करना है। लास्ट के दो फंदों तक हम सभी फंदों को सीधा सीधा बनाएंगे। आप किसी भी कलर की, किसी भी कलर का आप धागा इसमें ले सकते हैं, तो उसमें आप इसको इजीली डाल सकते हैं। तो इस तरह से हम रॉन्ग साइड से भी सीधा सीधा इसको बनाएंगे। यहाँ पर लास्ट में हमारे जब दो स्टिचेस इसमें रह जाएंगे तो हम इन दोनों फंदों को एक साथ इस तरह से बुन लेंगे। ये हमारी होगी है सेकेंड रो। अब बनाएंगे हम इसकी थर्ड रो। थर्ड रो में भी सभी फंदों को सीधा सीधा बनाते जाना है। सभी फंदों को हम सीधा सीधा निट करेंगे जब तक कि हमारे पास लास्ट में दो फंदे नहीं रह जाते, तब तक हमने सभी फंदों को सीधा सीधा निट करना है।
यहाँ पे आप देखेंगे लास्ट में हमारे पास दो फंदे बचे हैं, तो इन दोनों फंदों को हम दो फंदों का इस तरह से एक करेंगे। नेक्स्ट हम थर्ड रो में सभी फंदों को जो है सीधा सीधा बनाना है इस तरह से, जैसे हम सभी फंदों को सीधा सीधा निट कर रहे हैं इस तरह से हमने सीधा सीधा इनको निट करते हुए जाना है। यहाँ पे भी हम फिर से दो फंदे, जब दो फंदे रह जाएंगे तो दो फंदों का एक करना है। फिर नेक्स्ट रो हम सीधी सीधी बनाएंगे, फिर लेफ़्ट और राइट में दो फंदों का एक करना है। तो इस तरह से हम तब तक बनाएंगे जब तक कि हमारे पास दस फंदे ना रह जाएं, तब तक हमने इस, इसमें दो फंदों का एक करना है। तो चलिए तब तक हम दस फंदों तक हम इसको बना लेते हैं। अब आप देखेंगे यहाँ से हमने राइट और लेफ़्ट साइड दोनों साइड से डिक्रीज़ करते हुए अब हमारे पास यहाँ पे दस फंदे बच गए हैं। दो, चार, छः, आठ, दस, दस फंदे हो गए हैं। तो अब हमने किस तरह से करना है, यहाँ पे हमने लास्ट डिक्रीज़ किया था, अब हम इनको सभी फंदों को सीधा सीधा बनाएंगे, दस फंदों को इस तरह से, जहाँ तक हमारे दस फंदे कंप्लीट होते हैं। इस तरह से सभी फंदों को सीधा सीधा निट करेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, पांच फंदे हम बढ़ा लेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक पाँच। इस तरह से हमने पांच फंदे इंक्रीज़ कर दिए। अब आ जाएंगे इसकी रॉन्ग साइड में, किस तरह से हमने इनको निट करना है। इनको भी हम सभी फंदों को सीधा सीधा निट करेंगे इस तरह से, जिस तरह से हम बनाते जा रहे हैं सीधा सीधा, उसी तरह से इनको भी हमने सीधा सीधा निट करना है इस तरह से। ये आप देखेंगे इस तरह से सभी फंदों को हम, पांचों फंदों को हम निट करेंगे। सीधा सीधा हमने बनाना है। बाकी के फंदे भी जो सेंटर के हैं इनको भी हमने सीधा सीधा निट करना है इस तरह से। अब आप देखेंगे अब हम यहाँ पर सेकंड साइड में एंड पे पहुँच गए हैं। अब हम फिर से पांच फंदे इंक्रीज़ करेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक पाँच। फिर से इसकी रॉन्ग साइड में आएंगे। सभी फंदों को उसी तरह से जैसे हमने पहले निट किए, सभी फंदों को सीधा सीधा हमने निट करना है। जिस तरह से हम स्टार्टिंग से इसको बनाते जा रहे हैं, इसी तरह से हमने इन सभी फंदों को भी सीधा सीधा ही बनाना है। इस तरह से थोड़ा ध्यान से आपने बनाना है क्योंकि ये थोड़े से टाइट हो जाते हैं। तो इस तरह से हमने इनको बनाना है। बाकी के सभी फंदे भी हम सीधे सीधे निट करेंगे लास्ट तक, जब तक कि हमारे पास दो फंदे रह जाएंगे तब तक इस तरह से। अब आप देखेंगे लास्ट में हमारे पास दो फंदे हैं, तो इन दोनों फंदों को हम एक साथ निट करेंगे इस तरह से। फिर हम रॉन्ग साइड में आ जाएंगे। रॉन्ग साइड में हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी जब दो फंदे हमारे लास्ट में बच जाएंगे, इधर से हम सीधा सीधा बनाते हुए आएंगे और यहाँ पे दो फंदों का हम एक कर देंगे। जैसा हमने यहाँ पे किया है स्टार्टिंग में, यहाँ से हम डिक्रीज़ करते हुए गए हैं, वैसे ही दो फंदों का एक करना है, फिर सीधी सीधी रो बनानी है, फिर दो फंदों का एक, राइट और लेफ़्ट दोनों साइड में दो का एक करते हुए जाना है। जब तक कि हमारे पास आठ फंदे नहीं रह जाते तब तक हम दो का एक करते हुए जाएंगे, राइट और लेफ़्ट साइड दोनों साइड से। अब आप देखेंगे हमने यहाँ तक लेफ़्ट और राइट दोनों साइड से हम डिक्रीज़ करते हुए दो फंदों का एक करते हुए अब हमारे पास दो, चार, छः, सात, आठ, आठ फंदे बच गए हैं। अब हम फिर से यहाँ पे फंदे इंक्रीज़ करेंगे, पांच फंदे, एक, दो, तीन, चार और एक पाँच, पाँच फंदे यहाँ पे हमने इंक्रीज़ कर दिए हैं। अब हम इनको किस तरह से बनाएंगे वो आप देखेंगे। सेम जैसे ही हमने पहले बनाया था उसी तरह से हम सभी फंदों को यहाँ पे भी हम सीधा निट करेंगे इस तरह से, सीधे सीधे हम सभी फंदों को निट करेंगे इस तरह से।
इस तरह से। अब हमने यहाँ पे भी हमने पांच फंदे इंक्रीज़ करने हैं इस तरह से, एक, दो, तीन, चार और एक पाँच। इनको भी हम इसी तरह से बनाएंगे, सीधा सीधा हम इनको निट करेंगे। इस तरह से सभी फंदों को हमने सीधा सीधा निट करना है लास्ट तक, यहाँ तक कि हमारे पास दो फंदे ना रह जाए तब तक हमने इसको सीधा सीधा ही निट करना है। जब हमारे पास दो फंदे रह जाएंगे फिर हम इसको दो का एक करेंगे। ये आप देखेंगे इस तरह से यहाँ पे दो है तो इन दो फंदों का हम एक करेंगे इस तरह से। अब हमने सेम फिर से वैसा ही करना है, बैक साइड से हमने सीधी रो बनानी है और यहाँ पे दो का एक करेंगे, फिर दो का एक करते हुए जाना है जब तक कि हमारे पास लास्ट में एक फंदा ना रह जाए तब तक हमने लेफ़्ट और राइट दोनों साइड से हमने दो का एक करते जाना है। तो चलिए इसको हम कंप्लीट करते हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे मैंने जहाँ तक दो का एक करते हुए तब तक गई हूँ जब तक कि हमारे पास एक फंदा नहीं बच गया है। तो इसके बाद हम अपने धागे को जो है वो कट कर सकते हैं। तो आप इस तरह से आप देख सकते हैं। तो इस तरह इस तरह से आप इसको इजीली Christmas tree आप बना सकते हैं और इसको आप किसी भी पैच वर्क के लिए या किसी भी डेकोरेटिव जो आप प्रोजेक्ट बनाते हैं उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं। और आप इसको एज अ Christmas tree भी ऑर्नामेंट्स जो है Christmas tree के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसी लगी और अगर आपको ये समझ आया है, अगर आपको कहीं पे नहीं भी समझ आया है तब भी आप कमेंट करके कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, दूसरों के साथ भी शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री में है।